Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 28th of May 2022. तो गाइस आज है तारीख 28 मई 2022 और है सैटरडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। The Hindu कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक मिल जाएगा। जैसे ही उस पर क्लिक करोगे ये चैनल ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, इसको जाके ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली Current Affairs के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है थीटू आइलैंड को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोलता है डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर, ये अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलता है, ये आखिरकार क्या है? Option A a division of World Health Organization, option B a non governmental international organisation, option C an inter governmental agency sponsored by European Union, या फिर option D a specialised agency of United Nation. तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। अदरवाइज़ वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। यह है आज का सबसे पहला आर्टिकल। अब ये हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर जो कि डायरेक्टली सिलेबस से लिंक हो जाएंगी। आर्यन खान ड्रग केस के बारे में आपको पता होगा, पिछले साल से ये लगातार चर्चा में है। इस यहाँ पे पिक्चर को देखो, इस पिक्चर के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन है, डायरेक्टली पहले इसको कवर करते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊंगा। आज का वीडियो थोड़ा सा शॉर्ट भी रहने वाला है। तो यहाँ पर मेंशन किया गया, देखो 3 अक्टूबर 2021, यानी कि पिछले साल से ही ये केस चर्चा में है। पिछले साल क्या होता है, आर्यन खान को एनसीबी यानी कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो अरेस्ट कर लेता है। अब आर्यन खान को अरेस्ट किया गया किसके केस में, एक ड्रग्स केस में, ड्रग्स यहाँ पर पाई गई हैं उसके चक्कर में। फिर उसके बाद यहाँ पर 7 अक्टूबर को आर्यन खान के साथ साथ यहाँ पर 7 और लोग होते हैं, इन सबको यहाँ पे 14 दिन की जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया जाता है। फिर 8 अक्टूबर को कोर्ट जो है वो इनको बेल देने से मना कर देता है। फिर 13 अक्टूबर को एनसीबी यहाँ पर आप कह सकते हो बेल की एप्लीकेशन को अपोज कर देता है, वो भी बेल देने से मना करता है। फिर 20 अक्टूबर को जब कहीं पर बेल नहीं मिलती है तो यहाँ पर आर्यन खान बॉम्बे हाई कोर्ट पहुँचता है बेल के लिए। फिर 28 अक्टूबर को बॉम्बे हाई कोर्ट यहाँ पर बेल दे देता है। अब ये मैंने क्यों बताया, तो आपको मैं ये बता रहा हूँ ताकि आप लोग सीक्वेंस वाइज थोड़ा सा अच्छे से समझ सको।
तो ये 28 अक्टूबर तक कहानी थम चुकी थी, बेल मिल चुकी थी। 28 अक्टूबर से अभी तक कोई भी इतनी चर्चा हो नहीं रही थी, बीच में काफ़ी आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे थे बट यहाँ पे प्रॉपर कोई चर्चा हो नहीं रही थी। अब हुआ क्या, कल के दिन यानी कि 27 मई, 27 मई कल थी, तो कल के दिन क्या होता है, जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है वो यहाँ पर आर्यन खान के अगेंस्ट में जो ये केस है उसको पूरी तरह से ड्रॉप कर देता है, ख़त्म कर देता है। अब केस ख़त्म करने का मतलब यहाँ पर क्या है, तो बेसिकली आर्यन खान को अभी क्लीन चिट दे दी गई है इस पूरे केस के अंदर। अब सबसे पहला क्वेश्चन यही आता है कि सर ये क्लीन चिट होती क्या है। देखो, क्लीन चिट के अंदर मान लो किसी भी व्यक्ति को अगर क्लीन चिट दी जाती है तो इसका मतलब यहाँ पर उस व्यक्ति को दोषी नहीं माना जाएगा और ना ही उससे कोई पूछताछ की जाएगी उस मामले में। तो अभी मामला ये थोड़ा सा ख़त्म होता हुआ नजर आया है, ऐसा आप लोग ध्यान रख सकते हो। ये तो हुआ हमारा इस पूरा का पूरा इशू के बारे में एक छोटा सा एनालिसिस। अब मैं आपको बताता हूँ डायरेक्टली एक इंपॉर्टेंट चीज़, इस पूरे आर्टिकल में या फिर इस पूरे केस में लंबे समय से जो चर्चा में है वो है एनसीबी। आपसे क्वेश्चन बन सकता है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को लेकर। तो एनसीबी क्या है, चलो थोड़ा सा हम लोग इसके बारे में देखते हैं। एनसीबी एक बॉडी है जिसको भारत सरकार बनाती है 1986 में। अब 1986 में बनाई तो जाती है, लेकिन ये एक एक्ट के अंडर में बनाई जाती है जिस एक्ट को हम लोग एनडीपीएस के नाम से जानते हैं या फिर narcotic drugs and psychotropic substances act 1985। तो इस एक्ट के अंडर में इस बॉडी को बनाया गया। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में यह बॉडी आती है। इस बॉडी का मेजर काम है कि भाई ड्रग्स के कंजम्पशन को रोकना। कोई ड्रग्स यहाँ पे शौक के लिए यूज़ कर रहा है तो उसको रोकना, अगर फिर भी यूज़ कर रहा है तो यहाँ पर उसके खिलाफ एक्शन लेना। देखो यहाँ पर एक एक्सेप्शन भी है, एक्सेप्शन मतलब एक अपवाद है, एक छूट यहाँ पर यह मिल जाती है कि भाई ड्रग्स को यूज़ किया जा सकता है मेडिसिनल पर्पज़ के लिए, यानी कि दवाइयों की तरह अगर ड्रग्स का यूज़ है तो बेसिकली करा जा सकता है। उसके अलावा कोई शौक के लिए यूज़ कर रहा है तो उसके अगेंस्ट यहाँ पर एनसीबी एक्शन लेगा। ठीक है, तो इस पूरे के पूरे ड्रग कंजम्पशन को कंट्रोल करने के लिए एनसीबी को बनाया गया और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार के पास में आ जाती है। क्लियर हुआ? तो इतना ध्यान रखना, ये कुछ इंपॉर्टेंट सी इन्फॉर्मेशन थी। अब उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट छोटा सा आर्टिकल है लेकिन इंपॉर्टेंट है। हमारे सिलेबस के अंदर प्राइज एंड अवार्ड नाम का एक टॉपिक है, वहाँ से आप लोग इसको लिंक कर पाओगे। तो हुआ क्या है, अभी इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया गीतांजलि को, गीतांजलि श्री को ये अवार्ड मिला है। अब ये अवार्ड क्यों मिला, क्योंकि इनकी एक हिंदी नॉवल है जिसका नाम है रेत समाधि। अब इस हिंदी नॉवल को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया एक व्यक्ति के थ्रू जिनका नाम है डेजी रॉकवेल। अब इंग्लिश में ट्रांसलेट किया तो नाम भी बदल जाएगा, तो रेत समाधि से इसका नाम चेंज हो गया, टॉम्ब ऑफ सैंड कर दिया गया। ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर ये जो प्राइज़ मिला है इंटरनेशनल बुकर प्राइज़, ये इन दोनों ही व्यक्ति को मिला है, क्योंकि एक बुक है तो उसको ट्रांसलेट भी करना पड़ेगा। अब वो ट्रांसलेट होगी तो उसके बाद ही यहाँ पर ये प्राइज़ मिलेगा, उसके बाद भी यहाँ पर आप कह सकते हो इंग्लिश में जब ये ट्रांसलेट होगी तो काफ़ी सारे लोग इस तक रीच कर पाएंगे।
क्लियर हुआ। अब इस अवार्ड के बारे में, इस प्राइज़ के बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन हम लोग जानते हैं क्योंकि डायरेक्टली क्वेश्चन बन जाएगा। इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ की बात करें तो हर साल इस प्राइज़ को दिया जाता है एक सिंगल बुक के लिए, और बेसिकली यहाँ पर इस बुक को प्राइज़ दिया जाता है। साथ ही साथ यहाँ पर इसको जब ट्रांसलेट किया जाता है इंग्लिश में तो उसके लिए भी प्राइज़ मिलता है। इस बुक को पब्लिश किया जाता है यूके और आयरलैंड के अंदर में, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब उसके बाद में जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ है इसकी शुरुआत 2005 में होती है। उस समय मैन बुकर इंटरनेशनल प्राइज़ के नाम से ये जाना जाता था। ये जो प्राइस है इसका जो मेजर एम है, इसका मेजर फोकस है कि भाई लोगों को थोड़ा हम लोग एंकरेज कर सकें, लोगों को उत्साह सकें, लोग यहाँ पे आके इस बुक को रीड करें, ठीक है, क्वालिटी फिक्शंस को रीड करें, तो ये यहाँ पे एक फोकस है और ऐसा हुआ भी है। जिस जिस अवार्ड को यहाँ पर, जिस जिस बुक को ये प्राइज़ मिला है उस बुक की जो बिक्री है वो बड़ी है, लोगों ने अपनी दिलचस्पी दिखाई है उसको पढ़ने में, और ये खुद यूके का स्टैटिस्टिक्स बताता है। अब यहाँ पे जो प्राइस है इसके अंदर कितने रुपए मिलते होंगे, तो लगभग यहाँ पर पचास हज़ार पाउंड मिलते हैं। अब यहाँ पर जो ये पचास हज़ार यूरो मिला, ये जो पचास हज़ार पाउंड मिला, ये जो पाउंड है ये शेयर कर लिया जाएगा। मतलब कि देखो यहाँ पे जो रोल निभाया गया है वो दो व्यक्ति के थ्रू निभाया गया है। गीतांजलि जिन्होंने यहाँ पर इस बुक को लिखा, हिंदी में रेत समाधि नाम दिया है ना, इसी बुक को ट्रांसलेट किया गया इंग्लिश में। जब ट्रांसलेट किया गया उसी के बाद ये अवार्ड मिलता है, है ना। तो डेजी रॉकवेल ने इसको ट्रांसलेट किया। तो ये जो पचास हज़ार पाउंड का ये अवार्ड दिया गया है, ये जो प्राइज़ मिला है, इसका आधा आधा यानी इक्वली डिवाइड हो जाएगा, आधा गीतांजलि और आधा यहाँ पर रॉकवेल को मिल जाएगा। क्लियर हो गया। अब इसके बाद यहाँ पर इस प्राइस के अंदर में नॉवेल्स के साथ साथ जो शॉर्ट स्टोरीज होती हैं वो भी एलिजिबल हैं, उनके कलेक्शन को भी यहाँ पे एलिजिबल माना जाता है। क्लियर हो गया। तो ये एक छोटा सा आर्टिकल था। उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल ये देखने को मिलेगा। इस वाले आर्टिकल को आप लोग बेसिकली जीएस पेपर फोर एथिक्स से रिलेट कर पाओगे, ठीक है। एथिक्स के अंदर मिसयूजिंग ऑफ पावर से आप लोग रिलेट कर पाओगे। IAS कपल्स हैं, यानी एक IAS ऑफिसर है, मियाँ बीबी हैं दोनों, ठीक है, संजीव खिरवार और रिंकू दुग्गा। तो इन दोनों के थ्रू कुछ इस प्रकार से हरकतें की गई हैं कि भाई इनकी टांग खींच ली गई है पूरी तरह से मीडिया के अंदर। तो मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्टली क्या हुआ है, है ना। तो इन्होंने अपनी पावर्स का मिसयूज़ किया है। दिल्ली के अंदर यहाँ पर ये आपको देखने को मिलेंगे। अब दिल्ली के अंदर है तो, लेकिन हुआ क्या इसको समझते हैं। हालांकि इस टॉपिक के ऊपर बहुत सारे आर्टिकल्स ऑलरेडी पब्लिश हो चुके हैं। तो यहाँ पर ये दोनों मियाँ बीवी देखने को मिलेंगे। अब ये दिल्ली के अंदर एक स्टेडियम में आते हैं टहलने के लिए अपने कुत्ते को लेकर, ठीक है। तो इसमें क्या दिक्कत है, रोज़ाना आते हैं तो आप कहोगे इसमें भी क्या दिक्कत है। अब रोज़ाना जब आते हैं दिक्कत यह है, आने से पहले क्या कर, क्या करते हैं, इस स्टेडियम को बंद करवा देते हैं। यानी कि मान लो साढ़े सात तक आते हैं तो सात बजे इस स्टेडियम को बंद करवा दिया जाता है, सबको यहाँ से स्टेडियम से बाहर भेज दिया जाता है, फिर किसी को अलाउ नहीं किया जाता। तो मतलब सिर्फ अपने लिए स्टेडियम यहाँ पे छोड़ा गया है ना, अपने टहलने के लिए, अपने कुत्ते को टहलाने के लिए वहाँ पे स्टेडियम खाली करवा दिया जाता है। और आप देख पाओगे ये यहाँ पर ये जो ट्रैक है, ये एथलीट्स का ट्रैक आपको नज़र आएगा, है ना, जहाँ पर एथलीट्स प्रैक्टिस करते हैं, बहुत सारे स्पोर्ट्स पर्सन जो कि प्रैक्टिस करते हैं, उनको फिर यहाँ पर हटा दिया जाता है यहाँ से, है ना, इनको निकाल दिया जाता है इस स्टेडियम से और फिर इनका टाइम हो जाता है आने का। अब इसको लेकर इंडियन एक्सप्रेस ने पूरी तरह से रिपोर्ट पब्लिश करी है और उसी के बाद सोशल मीडिया पर इन दोनों की बहुत ज़्यादा फटकार लगाई गई कि भाई अपनी पावर्स का मिसयूज़ कर रहे हैं, कोई पावर का इस्तेमाल किया गया है, है ना, पावर का इस्तेमाल करने के बाद में कुछ ज़ोर ज़ोर से दिखाने के बाद में ये बार बार स्टेडियम को अपने आने से पहले बंद करवा दिया करते थे। अब पहला क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है कि ये स्टेडियम किसका है? इनका है? नहीं। देखो स्टेडियम किसका है? स्टेडियम यहाँ पे सरकार का है। और सरकार ने कैसे बनाया? सरकार के पास पैसा कहाँ से आया? आपने दिया है, आपने टैक्स पे किया है, छोटी छोटी चीज़ों के ऊपर आप टैक्स पे कर रहे हो, तो सरकार के पास में पैसा आया है, उसके बाद में सरकार ने स्टेडियम बनाया है और इस प्रकार से यहाँ पर ये हरकतें इनके थ्रू दिखाई जा रही हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पर फोकस किया गया कि भाई लोगों को हटाकर ये अपने कुत्ते को टहलाने के लिए स्टेडियम को खाली करवा देते हैं। अब एक प्रॉब्लम और हुई, दिल्ली के अंदर ये सब कुछ हुआ। अब आप कहोगे कि इनको पनिशमेंट मिलनी चाहिए, बिल्कुल पनिशमेंट मिली है, तो आप सुनकर हंसोगे पनिशमेंट क्या मिली है। पनिशमेंट ये मिली है कि इनको ट्रांसफ़र कर दिया गया है। एक को ट्रांसफ़र कर दिया गया लद्दाख के अंदर और एक को ट्रांसफ़र कर दिया गया अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तो ये काम किया गया। इसको लेकर भी ट्विटर पर बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग करी गई कि भाई ये किस प्रकार की पनिशमेंट है। पहली बात, इन्होंने दिल्ली के अंदर ये हरकतें करी हैं, अब आप अरुणाचल प्रदेश में इनका ट्रांसफ़र कर रहे हो, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अरुणाचल प्रदेश वाले लोग इनको क्यों फेस करें, है ना, अरुणाचल प्रदेश वाले लोग वाले यहाँ पर इनको क्यों झेलें या लद्दाख वाले लोग क्यों इनको झेलें। पनिशमेंट कुछ और होनी चाहिए थी, ये यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है। तो इसको लेकर एक प्रॉब्लम क्रिएट होती हुई नजर आ रही है। इनफैक्ट आप देख पाओगे ट्विटर पर जो यूज़र्स हैं उन्होंने यहाँ पर मांग भी करी है कि क्या अरुणाचल प्रदेश एक पनिशमेंट सेंटर है? आपने यहाँ पर इनको एज अ पनिशमेंट देने के लिए अरुणाचल प्रदेश भेज दिया, तो क्या पनिशमेंट सेंटर है वो? नहीं ना। तो यहाँ पर जो पनिशमेंट का कोई जो स्टेप है वो दूसरा होना चाहिए था, ऐसा आप लोग कह सकते हो। क्लियर हुआ? अब इस आर्टिकल को ध्यान रखना, कुछ बेसिक से इन्फॉर्मेशन है, आने वाले टाइम पर इसके ऊपर काफ़ी सारे आर्टिकल्स पब्लिश हो सकते हैं, प्लस एडिटोरियल्स पब्लिश हो सकते हैं, तो आपको एक स्टार्टिंग में आइडिया रहेगा, तो डेफिनेटली यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। चलो आगे चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। देन उसके बाद यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट सा आर्टिकल आता है। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर थ्री एनवायरनमेंट से रिलेट कर पाओगे। अरुणाचल प्रदेश के अंदर एक मंकी की नई स्पीशी को डिस्कवर किया गया है, जो कि डिस्कवर करी गई है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के थ्रू। इनके एक्सपर्ट्स टीम के थ्रू यहाँ पर इसको आइडेंटिफाई किया गया। अब ये जो मंकी है इसका नाम दिया गया है सेला मकाओ। इसको नाम को लेकर ही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। सेला मकाओ ये नाम है इस मंकी का। अरुणाचल प्रदेश के अंदर ऑलरेडी मकाओ नाम की स्पीशी पाई जाती है जिसका नाम मकाका मुंजला है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर यह है, प्रॉब्लम नहीं कह सकते, एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखने को मिलेगी कि जो सेला है, सेला खुद यहाँ पे एक माउंटेन पास है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। तो आपसे इसी प्रकार से क्वेश्चन बन सकता है, सेला पास क्या है, लोकेशन वाइज क्वेश्चन बन जाता है।
ठीक है, तो एक माउंटेन पास है 13,700 फीट अबव द सी लेवल पर ये एग्जैक्टली लोकेटेड है। और यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश के अंदर जो तिरांग और तवांग ये दोनों टाउन है वेस्टर्न एरिया के अंदर, इन दोनों टाउन के बीच में आप लोग यहाँ पर देख पाओगे ये सेला पास सिचुएटेड है। ठीक है, तो इतना ध्यान रखना, क्वेश्चन बन सकता है इस चीज़ को लेकर। फिर उसके बाद इस मंकी के अपीयरेंस के बारे में चर्चा की गई है। भाई यहाँ पर इसका पीला सा फेस आपको देखने को मिलेगा, प्लस ब्राउन कलर की कोटिंग देखने को मिलेगी। अरुणाचल प्रदेश के अंदर ऑलरेडी बहुत सारे मकाऊ पाए जाते हैं, लेकिन उससे थोड़ा सा अलग है। बस खाली इतना यहाँ पर मेंशन किया गया है। सेला पास के बारे में ध्यान रखना। चलो मैं आपको थोड़ा सा मैप में भी दिखा देता हूँ। तो जब सेला पास के बारे में चर्चा करते हैं तो आपको ये अरुणाचल प्रदेश नज़र आएगा, इधर आपको यहाँ पर ये सेला पास देखने को मिल जाता है। ओके, आगे आते हैं। अब डायरेक्टली चलते हैं, पहले एडिटोरियल पर देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को, क्योंकि आज जो है आर्टिकल्स थोड़े से कम ही नज़र आए हैं। नाउ एडिटोरियल को डिस्कस करने से पहले आप सभी लोगों के लिए एक सबसे पहले मेंस का क्वेश्चन आपको पता होगा, डेली बेसिस पर एक मेंस का क्वेश्चन आपको दिया जाता है। क्वेश्चन ये है, L G B T I Q जो प्लस कम्युनिटी यानी कि lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex, queer जो कम्युनिटी देखने को मिलती है, इन्होंने बहुत सारी प्रॉब्लम्स, बहुत सारी डिस्क्रिमिनेशन, बहुत सारे भेदभाव फेस किए हैं और कर भी रहे हैं। वो प्रॉब्लम्स क्या है, वो डिस्क्रिमिनेशन क्या है आपको बताना है। प्लस यहाँ पे डिस्कस करना है कि इनके फेवर में जो रिसेंट टाइम में कुछ जजमेंट्स आए हैं उनके बारे में। ठीक है, तो इस प्रकार से आपको ये आंसर लिखना है। आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, तो आंसर लिखने के बाद में टेलीग्राम पर आना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education. जैसे ही टाइप करोगे आपके पास मेंस आंसर राइटिंग वाला ग्रुप आ जाएगा। इसको आप लोग ओपन करना। जैसे ही आप ओपन करोगे आपके सामने ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर यह आपको एक मेंस आंसर राइटिंग मिल जाएगी। ये आपका कल का क्वेश्चन है। ठीक है, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट को लेकर एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्वेश्चन वही पूछे जा रहे हैं जो कि करंट बेस्ड पर चर्चा में है, करंट इश्यूज़ के ऊपर क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं। तो आप लोग आज का क्वेश्चन भी अटैम्प्ट करना है। आंसर लिखने के बाद में इस वाले चैनल पर जाना, आपको यहाँ पे क्वेश्चन लिखा हुआ मिलेगा, उसके कमेंट सेक्शन पर टैप करना। जैसे ही टैप करोगे आपको एक दूसरे पेज पर लेकर चला जाएगा। वहाँ पर आप जाकर अपने आंसर शीट को पोस्ट कर सकते हो, वहाँ पे सबमिट कर सकते हो। और सबमिट करने से हुआ क्या कि बहुत सारे लोग जो हैं वो इसको रिव्यू करेंगे। ठीक है, आपस में एक दूसरे के आंसर को रिव्यू करते हैं, तो आप लोग भी जाकर इसको ज्वाइन कर सकते हो, बेनिफिट्स को अवेल कर सकते हो। चलो अब एडिटोरियल डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो एडिटोरियल है हमारा, ये बात करता है मेंस्ट्रुअल हाइजीन को लेकर। ठीक है, मेंस्ट्रुएशन को लेकर, यानी जो पीरियड्स होते हैं उसको लेकर यहाँ पे चर्चा की गई है। खासकर यहाँ पर जो वेमेन है, खासकर जो डिसेबिलिटी कैटेगरी के अंदर है, यानी बहुत सारी डिसेबल वेमेन हैं, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स फेस करनी होती हैं इस हाइजीन को लेकर, मेंस्ट्रुएशन हाइजीन को लेकर। ठीक है, तो वो क्या है मैं आपको थोड़ा सा समझाता हूँ। पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स को कवर करते हैं। यहाँ पे ऑथर बोलती हैं पिछले 10 सालों के अंदर हम लोगों ने एक बहुत बड़ा प्रोग्रेस देखा है। India के अंदर में सरकार के through plus non governmental actors के थ्रू काफ़ी कुछ काम किया गया। किस चीज़ को लेकर? एम एच एच एम को लेकर। इसका मतलब है menstrual health and hygiene management को लेकर। और लोगों के अंदर जागरूकता बढ़ी है, इस मेंस्ट्रुअल हेल्थ को लेकर लोगों के अंदर जागरूकता बढ़ी है। प्लस यहाँ पर आप देख पाओगे फीमेल फ्रेंडली अप्रोच भी देखने को मिला है, यानी कि ये जो मेंस्ट्रुअल पीरियड होता है यहाँ पे, मतलब वही जो एक तरीके से वेमेन या फिर जो फीमेल है यहाँ पर वो एक पीरियड्स का फेस जो है वो यहाँ पर देखती हैं। तो उसी कंडीशन के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है। बोला गया कि आज के टाइम पर काफ़ी कुछ किया जा रहा है। इनफैक्ट यहाँ पर काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स खासकर सैनिटरी पैड्स वगैरह यहाँ पर दिए जा रहे हैं, इसके ऊपर काम किया गया है। लेकिन सैनिटरी पैड जो दिए गए हैं यहाँ पर एक विजिबल सा प्रोग्रेस है कि काफ़ी सारी इसकी अप्रोच बढ़ी है। लेकिन इसी चीज़ के अंदर यहाँ पर कुछ वेमेन और कुछ गर्ल्स हैं जिनके पास अभी भी ये फैसिलिटीज़ नहीं पहुँच पा रही हैं। वो यहाँ पर डिसेबल फैसिलिटी मतलब डिसेबल कैटेगरी वाली वेमेन और गर्ल देखने को मिलेंगी, यानी जो ऑलरेडी डिसेबिलिटी से सफ़र कर रही हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखो यहाँ पर ये जो मेंस्ट्रुएशन है या फिर इसको हम लोग यहाँ पर पीरियड भी बोलते हैं, ये इसी चीज़ के बारे में यहाँ पे चर्चा की जा रही है। अब होता क्या है यहाँ पर, इस मेंस्ट्रुएशन के टाइम पर हम लोग को एक खासकर हाइजीन के ऊपर ध्यान देना होता है, ठीक है। हाइजीन मैनेजमेंट के ऊपर एक फोकस करना होता है। वो हाइजीन मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है वो यहाँ पर बातें बताई गई हैं। अब हाइजीन मैनेजमेंट को लेकर आप कह सकते हो कि बहुत सारे जो वेमेंस हैं, गर्ल्स हैं, उनके पास में फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, लेकिन बहुत सारी जो डिसेबल गर्ल्स और वेमेंस देखने को मिलेंगी उनके पास में यहाँ पर थोड़ी सी कम ये एजुकेशन या फिर इस चीज़ को लेकर थोड़ी सी कम नॉलेज देखने को मिल जाती है। अब जब बात करी जा रही है डिसेबिलिटी को लेकर, तो हमारे पास एक सेंसस है 2011 का, यानी जनगणना, जहाँ पे पॉपुलेशन का काउंटिंग की जाती है, पॉपुलेशन को हम लोग देखते हैं कितनी कितनी जनसंख्या है, कौन कौन सी कैटेगरी के अंदर है। तो सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग पता चलता है लगभग 27 मिलियन जो पर्सनस है या फिर भारत की जनसंख्या के 2.2% यहाँ पे जो पॉपुलेशन है वो डिसेबल कैटेगरी के अंदर है, ठीक है। अब डिसेबल कैटेगरी के अंदर है तो इनके लिए यहाँ पर rights of person with disabilities act को लाया गया। अब rights of person disabilities act जो है यहाँ पर ये 2016 का जो एक्ट है वो ये बात करता है कि भाई यहाँ पर जो ये डिसेबिलिटी है ये आपको अलग-अलग प्रकार की देखने को मिलेगी, है ना। कोई फिजिकली डिसेबल है, कोई मेंटली डिसेबल है, तो अलग-अलग प्रकार की डिसेबिलिटी देखने को मिलती है। अब कोई पर्सन डिसेबल है तो बेसिकली यहाँ पर वो सक्षम नहीं है कि पार्टिसिपेट कर सके सोसाइटी में दूसरे लोगों की तरह, क्योंकि यहाँ पर वो पहले से काफ़ी सारी प्रॉब्लम से सफ़र कर रहा है। जो दूसरे लोग हैं उनके साथ में अभी पार्टिसिपेट प्रॉपरली नहीं कर पा रहा है, क्योंकि यहाँ पर उसकी बॉडी खुद साथ नहीं दे पा रही है, वो यहाँ पर अलग-अलग तरीके से डिसेबिलिटी से सफ़र कर रहा है।
क्लियर हुआ। अब उसके बाद में यहाँ पर मेंशन किया गया कि भाई ये जो एक्ट है डिसेबिलिटी को लेकर, ये सबके बारे में चर्चा करता है। यहाँ पे जो डिसेबल पर्सन है उनके राइट्स के बारे में चर्चा करता है। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं रिप्रोडक्टिव राइट्स की, तो ये रिप्रोडक्टिव राइट्स सभी लोगों के पास है, लेकिन आप ये देखोगे इन्हीं रिप्रोडक्टिव राइट्स को बहुत ज़्यादा नेग्लेक्ट कर दिया जा रहा है, यानी कि इसको इग्नोर कर दिया जा रहा है। खासकर जो डिसेबल वेमेन हैं, डिसेबल जो फीमेल हैं, उनको यहाँ पर पूरी तरह से फोकस में नहीं रखा जा रहा है, उनके पास यहाँ पे प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं पहुँच पा रही हैं। ठीक है, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। फिर उसके बाद में यहाँ पर ऑथर बोलते हैं कि देखो, जब हम लोग बात करते हैं इस पूरे के पूरे मेंस्ट्रुअल हेल्थ के बारे में, तो बहुत सारी स्टडीज़ की गई हैं और उन स्टडीज़ ने यहाँ पर बताया कि जो बहुत सारे लोग डिसेबिलिटी से सफ़र कर रहे हैं उनको और बुरी तरह से प्रॉब्लम्स आ रही हैं इस मेंस्ट्रुअल हेल्थ और हाइजीन मैनेजमेंट को लेकर। उनके पास प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं जा पा रही है, मतलब ये जो फैसिलिटीज़ हैं वो डिसेबल वाले लोगों के पास में और ज़्यादा नहीं पहुंच पा रही हैं, ये मेंशन किया गया। मतलब डिसेबल वाले लोग और ज़्यादा प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं as compare to the other persons. इसके पीछे एक आपको इकोनॉमिक स्ट्रक्चर भी देखने को मिल जाएगा, यानी पैसे से संबंधित काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स है, इकोनॉमिक फैक्टर देखने को मिलेगा जिसकी वजह से काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। ठीक है, लोगों के पास में पैसा नहीं है, इस वजह से हाइजीन को मैनेज नहीं कर पाते हैं, अच्छी हेल्थ को मैनेज नहीं कर पाते हैं, है ना, ये आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पर मेंशन किया गया कि देखो अब इसका एक सोल्यूशन क्या हो सकता है। सोल्यूशन है कि भाई कोलेब्रेशन किया जाए, और ये हुआ भी है। यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड ने और साथ ही साथ वाटर एड ने, इन दोनों ने मिलकर यहाँ पे डिसाइड किया कि हम साथ मिलकर काम करेंगे और यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे कि जो ये डिसेबल फीमेल और विमेन है इनको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस हो रही हैं इस मेंस्ट्रुअल हाइजीन को, फैसिलिटी को अवेल करने में, यानी इनके पास में फैसिलिटी पहुंचने में क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो रही हैं, उन प्रॉब्लम्स को आइडेंटिफाई किया जाएगा। और इसी के लिए यहाँ पर ये जो बॉडीज़ हैं इन्होंने साथ में कोलेब्रेशन किया। और फिर यहाँ पर इन्होंने बोला कि हाँ बिल्कुल हम लोग ये पता लगाएंगे कि हाँ कि जो पूरे कंट्री, पूरे देश भर में जो डिसेबल्ड पर्सन आपको देखने को मिलेंगे उनको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस हो रही हैं। फिर इन्होंने यहाँ पर और चीज़ें बताई। इन्होंने यहाँ पर ये बोला कि देखो करना क्या है हम लोग को, करना यह है कि भाई जो लोग हैं उनको एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देनी है इस मेंस्ट्रुएशन को लेकर, पीरियड्स के बारे में लोगों के पास में इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो इन्फॉर्मेशन देनी है, एजुकेट करना है, कम्युनिकेट करना है, उनका कैसे वो हाइजीन को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, मेंस्ट्रुअल हेल्थ और हाइजीन को कैसे मैनेज कर सकते हैं उसको यहाँ पर बताना है। अब जो डिसेबल पर्सन है, मैंने आपको बताया वो अलग-अलग प्रकार की डिसेबिलिटी देखने को मिल रही है। अब अलग-अलग प्रकार की जब डिसेबिलिटी देखने को मिल रही है तो उनको अलग-अलग तरीके से समझाया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, उनके हिसाब से समझाया जाए, उनके हिसाब से उनसे कम्युनिकेट किया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा।
दूसरा यहाँ पे बोला गया, देखो इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर क्या है कि आपको एक सेफ मेंस्ट्रुअल प्रोडक्ट्स को प्रोवाइड करवाना होगा या हाइजीन को प्रमोट करना होगा। हाइजीन जैसे कि क्या-क्या हो सकती हैं, तो यहाँ पर आप देख पाओगे कोई विमेन है, गर्ल है, उसके पास में एक क्लीन मटेरियल होना चाहिए ताकि यहाँ पर उस मेंस्ट्रुअल ब्लड को वो एब्जॉर्ब या फिर कलेक्ट कर सके। उसके बाद में यहाँ पर ये जो मटेरियल है उसको चेंज किया जा सके प्राइवेसी के अंदर में, ठीक है, ये भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में सोप और वाटर का यूज़ किया जा सके, बॉडी को वॉश करने में, ठीक है, जो स्टेन्ड क्लोथ्स हैं उसको यहाँ पे वॉश करने में। प्लस यहाँ पे एक डिस्पोजिंग की फैसिलिटी भी होनी चाहिए, मतलब कि जो भी यहाँ पर आप कह सकते हो क्लॉथिंग का यूज़ किया गया उसको यहाँ पर डिस्पोज किया जा सके। तो ये यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो इस प्रकार से एक हाइजीन को, एक साफ़ सफाई को मेंटेन किया जा सकता है इस मेंस्ट्रुएशन के टाइम पर, और इसी के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो लोगों तक पहुंचनी चाहिए। और जो खासकर डिसेबल गर्ल्स और वेमेंस देखने को मिल रही हैं उनके पास में ये इन्फॉर्मेशन प्रॉपरली नहीं पहुंच पा रही है, तो उन्हीं तक हमें ये इन्फॉर्मेशन पहुंचानी है। उसके बाद यहाँ पे ऑथर बोलते हैं कि लगभग दो तिहाई से भी कम जो गर्ल्स और वेमेन हैं जो डिसेबल कैटेगरी के अंदर हैं, जिनकी उम्र 15 से 24 है, वो बेसिकली यहाँ पर हाइजीन मेंस्ट्रुएशन प्रोटेक्शन मेथड का इस्तेमाल कर रही हैं। मतलब बहुत ही कम जो गर्ल्स और वेमेन हैं उनको यहाँ पर आप कह सकते हो वो यहाँ पर इस हाइजीन का यूज़ कर रही हैं, वो यहाँ पर थोड़ा साफ सफाई रख रही हैं, ऐसा खुद बताया गया। मतलब बहुत सारी कैटेगरी के अंदर यहाँ पर हो गया कि बहुत ज़्यादा वेमेन हैं जिनको अभी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं कैसे हाइजीन को मैनेज करना है, तो अभी इस कैटेगरी के अंदर बहुत कम ही लोग आपको देखने को मिल पाएंगे। तो कर कैसे सकते हैं हम लोग? कर ये कर सकते हैं कि भाई जो डिसेबल पर्सन है उनको यहाँ पर केयर गिविंग दी जाए, ज़रूरत है कि उनको एजुकेट किया जाए, है ना, कि भाई बहुत सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल है मार्केट के अंदर में, तो सबसे सही कौन सा है, ठीक है। प्लस इसको लेकर एक एजुकेशन मिलेगी ना, तो ऑब्वियस ही बात है यहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी डेवलप होती हुई नजर आएंगी। तीसरा हम लोग क्या कर सकते हैं, एक रिस्पॉन्सिव तरीका अपना सकते हैं, वो है वॉश फैसिलिटी। वॉश का मतलब वाटर, सैनिटेशन और हाइजीन, ठीक है, यानी साफ़ सफाई के ऊपर इन फैसिलिटीज़ के ऊपर काम कर सकते हैं। यहाँ पर एक डिस्पोजेबल सोल्यूशन होगा, यानी कि जो वॉश इंफ्रास्ट्रक्चर है इसकी ज़रूरत है। या आज के टाइम पर आपको जो गांव है इसको और उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे शहर है, वहाँ पर देखने को मिलेगा, India के अंदर में स्कूल्स के अंदर देखने को मिलेगा। लेकिन हमें ज़रूरत है कि इसको हम लोग थोड़ा सा और ज़्यादा बढ़ाएँ, एक बड़े लेवल पर लेकर चलें जहाँ पर इन चीज़ों को डिस्पोज किया जा सके, ठीक है, यानी जिस भी चीज़ का इस्तेमाल किया जाए किया गया है उसको डिस्पोज किया जा सके। फिर उसका नाम बोला गया ये जो मेंस्ट्रुएशन है बेसिकली यहाँ पर एक राइट है, हर एक मेंस्ट्रुएटिंग पर्सन्स के पास में हक है कि वो अपनी हेल्थ और हाइजीन को मेंटेन करें, और इसको लेकर इन्फॉर्मेशन सभी तक पास पहुँचनी चाहिए। प्लस यहाँ पर इसी को लेकर हमें एक इन्फॉर्मेशन फैलानी चाहिए, जो डिफरेंटली एबल लोग हैं या फिर एबल लोग हैं, सभी लोगों के पास में इन्फॉर्मेशन पहुँचनी चाहिए, सभी लोगों के पास में एक ही राइट्स आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर ये मेजर फोकस है इस आर्टिकल का। I hope आप लोगों ने यहाँ पर ये सारी बातें काफ़ी अच्छे से समझ ली हैं कि बेसिकली यहाँ पर क्या हाइजीन मैनेजमेंट है, गुड हेल्थ है, तो बेसिकली यहाँ पर सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट एडिटोरियल। अगला एडिटोरियल यहाँ पर फोकस करता है doing no justice to a vision of democracy. इसका मतलब यहाँ पर बी आर अंबेडकर साहब के बारे में चर्चा की गई है, यानी भीमराव रामजी अंबेडकर। अभी इनकी वन थर्टी फर्स्ट बर्थडे को सेलिब्रेट किया गया, लेकिन जब इनके बर्थडे को सेलिब्रेट किया गया तो वो अलग-अलग तरीके से किया गया। यानी कि उत्तर प्रदेश सरकार ने इस बर्थडे को सेलिब्रेट किया डे ऑफ सोशल हार्मनी के नाम से, तमिलनाडु सरकार ने डे ऑफ इक्वालिटी के नाम से, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। हालांकि यहाँ पे बोला जा रहा है कि भाई इनको मिस अप्रोप्रिएट किया जा रहा है, यानी कि अंबेडकर साहब की जो सोच थी वो अलग थी, हम लोग यहाँ पे अंबेडकर साहब की सोच के बिल्कुल ऑपोजिशन, मतलब कि बिल्कुल अलग तरीके से उसके ऑपोजिट साइड में चल रहे हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर अंबेडकर साहब की थिंकिंग के बारे में बताते हैं, प्लस हम लोग क्या कर रहे हैं आज के टाइम पर उसके बारे में यहाँ पर मेंशन किया गया है। यहाँ पे बोला गया कि भाई देखो, लोग आज के टाइम पर अंबेडकर जो भी यहाँ पे बर्थडे है इनका जो सेलिब्रेशन वगैरह कर रहे हैं, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ अपने इलेक्शंस के लिए, अपने इलेक्टोरल गेन्स के लिए काम कर रही हैं, इसी वजह से अपने अपने नाम से अपने अपने तरीके से सेलिब्रेशन कर रही हैं। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे जब हम लोग अंबेडकर जी की बात करते हैं, अंबेडकर जी ने anti caste, anti patriarchal vision को रखा है, ठीक है। इक्वालिटी की तरफ यहाँ पर काम किया है, एक इकोनॉमिक इक्वालिटी होनी चाहिए, जस्टिस होना चाहिए, इसके ऊपर फोकस किया है। लेकिन आज के टाइम पर ये चीज़ें बहुत कम हैं। इनफैक्ट यहाँ पर बताया गया कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं हमारी केंद्र सरकार लेवल पर और राज्य सरकार लेवल पर, ये बिल्कुल ही अगेंस्ट चल रही हैं अंबेडकर साहब की थिंकिंग से। अंबेडकर साहब की थिंकिंग के बिल्कुल अपोजिट साइड में ये लोग वर्क करते हुए नजर आ रहे हैं, ये यहाँ पर मेंशन किया गया। उसके बाद बताया गया 1928 में जो बाबा साहब अंबेडकर हैं, इन्होंने बहुत ज़्यादा परेशानियाँ फेस करी। परेशानियाँ फेस करने के बाद में जाकर इन्होंने मैटरनेट, सॉरी, मैटरनि-, मैटरनिटी बेनिफिट बिल को पास किया, यानी माँ को बेनिफिट मिले उस प्रकार का बिल पास किया, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करने के बाद में। ये बिल कहाँ पे पास किया गया था? बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर। उसके बाद में यहाँ पर क्या हुआ, ये आगे मद्रास लेजिस्लेटिव काउंसिल तक 1934 तक इस बिल को लेकर पहुँचे। तो मतलब इन्होंने कितना ज़्यादा लड़ा है, मतलब जो मैटरनिटी बेनिफिट, बेनिफिट बिल है, माओ को क्या क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, है ना, वो उसको लेकर काम किया। प्लस इन्होंने यहाँ पर जो टाइम पीरियड होता है, यानी कि जैसे लोग पहले बारह-बारह घंटे काम किया करते थे, तो उस काम को रिड्यूस किया, 12 घंटे को कम करके 8 घंटे तक किया, है ना, 12 आवर्स को कम करके यहाँ पर 8 आवर्स तक किया, इसके ऊपर काम किया गया। तो इस प्रकार के कुछ स्टेप उठाए गए थे अंबेडकर साहब के थ्रू। लेकिन आज के टाइम पर चीज़ें पलट रही हैं। अंबेडकर साहब ने 12 घंटे से 8 घंटे कर दिए थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हम देख पाएंगे पेंडेमिक के टाइम पे लोगों से काम थोड़ा ज़्यादा करवाया गया, बारह-बारह घंटे के लोगों ने काम किया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने 2020 में यहाँ पे फोर्स किया कि भाई यहाँ पर 12 आवर्स ऑफ वर्क किया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, यानी कि अंबेडकर साहब जो सोच रहे थे, जो उन्होंने किया, उसके उनके अपोजिशन में हम लोग यहाँ पर चीज़ों को लेकर चल रहे हैं, ऐसा यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं। फिर ऑथर यहाँ पर मेंशन करते हैं कुछ वर्कर्स के बारे में, जैसे कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स। कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स कौन होते हैं? जो कि कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर साइन करने के बाद में कुछ टाइम पीरियड के लिए काम करते हैं।
ये कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स यहाँ पर थोड़े से इंक्रीज़ हुए हैं, 15.5% के आसपास ये वर्कर्स हुआ करते थे साल 2000 से लेकर साल 2001 के बीच में, और अभी साल 2015 से 16 के बीच में ये 27.9% हो गए थे। ये कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स हैं, ठीक है। अब ये जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स हैं ये आप लोग देख पाओगे ऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंदर में। लेकिन बिहार, उत्तराखंड, ओडिशा के बारे में जब हम लोग चर्चा करते हैं तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये जो वर्कर्स हैं ये काफ़ी सारी प्रॉब्लम फेस करते हैं। इनफैक्ट यहाँ पर आप कह सकते हो कि हमारे पास एक एक्ट है, prohibition under the contract labour regulation abolition act. इसके बावजूद भी यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स हैं इनको बहुत कम सैलरीज मिलती हैं, अपने काम के लिए बहुत कम सैलरीज वगैरह मिलती हैं, और इससे यहाँ पर डायरेक्टली आर्टिकल 141 वायलेट होता है, ऐसा हमें बोला गया सुप्रीम कोर्ट के थ्रू, ठीक है। फिर यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये प्रॉब्लम्स होने के साथ साथ मेंशन किया गया कि देखो हमारे पास में क्या है, बहुत सारे रेगुलर वर्कर्स देखने को मिलेंगे। उसके बाद में जब रेगुलर वर्कर्स के बीच में जब आप लोग देखोगे तो एक रिपोर्ट आती है, एक सर्वे होता है जिसका नाम है पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे, यानी कि पीएलएफएस के नाम से हम लोग जानते हैं। पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो 2017 और 18 का है, इसने मेंशन किया कि 45% कुछ ऐसे वर्कर्स हैं जिनको दस हज़ार रुपये से भी कम दिए गए, 72% ऐसे वर्कर्स हैं जिनको अट्ठारह हज़ार रुपये से कम दिए गए, और 3% के आसपास कुछ ऐसे वर्कर्स देखने को मिलेंगे रेगुलर वर्कर्स जिनको पचास हज़ार से एक लाख रुपये मिल रहे थे, और 0.2% वर्कर्स जिनको यहाँ पर एक लाख रुपए मंथली मिल रहा था। तो बेसिकली यहाँ पर आप देख पाओगे एक काफ़ी बड़ी इनइक्वालिटी सी देखने को मिल जाती है। हालांकि यहाँ पर हर एक के बेसिस पर, यानी कि उनके आप कह सकते हो कि जो भी उनकी क्वालिटीज़ उसके बेसिस पर यहाँ पर ये चीज़ें दी जा रही हैं। लेकिन यहाँ पर मेंशन किया गया कि बहुत सारे वर्कर्स जो कि जिनकी सैलरीज वगैरह बहुत कम आपको देखने को मिल जाती हैं, है ना, यहाँ पर मेंशन किया गया। हालांकि अगर वो एक ही काम करें, कॉन्ट्रैक्ट वाले ही काम करें, कॉन्ट्रैक्ट वर्कर्स हैं, तो एक ही लेवल के वर्कर्स को भी यहाँ पर हमने देखा है कि जो सैलरीज है वो काफ़ी हद तक कम दी गई हैं। उसके बाद में यहाँ पर और क्या मेंशन किया गया, देखो ये बोला गया कि जो अंबेडकर साहब हैं इन्होंने यहाँ पर equal pay for equal work को लॉन्च किया था, यानी कि भाई कोई अगर काम कर रहा है, एक ही सेक्टर के अंदर सब लोग काम कर रहे हैं, तो सबको एक इक्वल पे होना चाहिए। कोई उससे अपर सेक्टर में काम करे तो वहाँ पे सबके लिए इक्वल होना चाहिए, यानी अगर इक्वली काम किया है तो इक्वली पेमेंट भी होनी चाहिए। लेकिन आप ऊपर देख पाओगे ये हो रहा है कि काफ़ी सारी जगह पर काम तो इक्वली किया है, लेकिन बहुत सारी जगह पर पेमेंट लगातार कम दी जा रही है, कहीं पर कम दी जा रही है, कहीं पर ज़्यादा दी जा रही है। और उसी चक्कर में यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये मेंशन करते हैं India के अंदर जो वेमेन है और मेन है दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा गैप देखने को मिलेगा। Equal pay for equal work का कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पे अप्लाई नहीं होता है। यहाँ पे बोला गया वेमेन आज के टाइम पर अभी तक उनको 70 से 90 रुपये यहाँ पर पर डे के हिसाब से मिलता है, जो कि यहाँ पर एक तरीके से इनफॉर्मल वर्कर्स हैं। तो मैन के कंपैरिजन में विमेन को बहुत ही ज़्यादा कम सैलरीज दी जा रही है। तो यहाँ पर भी आप कह सकते हो जो अंबेडकर साहब का आइडिया था उसके अपोजिट में ही काम किया गया है। तो बेसिकली अंबेडकर साहब के विजन के अगेंस्ट में यहाँ पर काम किया जा रहा है, ऐसा यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं।
उसके बाद ऑथर मेंशन करते हैं कि देखो अभी क्या किया गया, लेबर्स के लिए, वर्कर्स के लिए चार लेबर कोड लेकर आए गए थे, wages, social security, occupational safety और इंटरनेशनल सॉरी इंडस्ट्रियल रिलेशंस। तो इन चार तरीके से ये लेबर कोड लेकर आए गए। अब जो वर्कर्स है जो कि अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर काम कर रहे थे, ठीक है, यहाँ पर इन्होंने प्रोटेस्ट वगैरह भी किया अप्रैल 2022 में तमिलनाडु के अंदर में। फोकस यहाँ पर किया गया कि जो तमिलनाडु की स्टेट असेंबली है वो यहाँ पर एक रेजोल्यूशन पास करे और केंद्र सरकार से बोले इन लेबर कोड को, ये जो लेबर्स के लिए रूल्स एंड रेगुलेशन लाए गए हैं इसको वापस से ले लिया जाए, क्योंकि इन क्योंकि इन रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है। इन रूल्स एंड रेगुलेशंस के अंदर क्या प्रॉब्लम देखने को मिली है मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। यहाँ पे बोला गया इसमें एक रूल है, कौन सा वाला, आ, एक सेकेंड, यहाँ पे एक रूल आपको देखने को मिल जाएगा इंडस्ट्रियल रिलेशन कोड 2022, 2020। तो इसके अंदर क्या हो रहा है, जो राइट्स हैं बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो जो बहुत सारे वर्कर्स हैं उनके पास हक जो राइट टू स्ट्राइक का है, प्रदर्शन करने का राइट टू स्ट्राइक का भी हक है, वो यहाँ पर छीन लिया जाता है। तो बेसिकली बोला गया यहाँ पर वर्कर्स के बहुत सारे जो राइट्स हैं वो यहाँ पर छीन लिए जा रहे हैं। तो ये जो लेबर कोड है इसको हटाया जाए, इसके ऊपर फोकस किया जाए, तो ये यहाँ पर फोकस किया जा रहा है। उसके बाद में अंबेडकर साहब का जो विजन है वो इकोनॉमिक जस्टिस को लेकर था, इकोनॉमिक जस्टिस, सोशल जस्टिस को लेकर था। लेकिन यहाँ पर आप देख पाओगे चीज़ें काफ़ी हद तक बदल चुकी हैं, चीज़ें यहाँ पर बदल चुकी हैं। यहाँ पर ये मेंशन किया गया है कि हम लोग थोड़ा सा अलग तरीके से काम कर रहे हैं। अंबेडकर साहब चाहते थे कि जो स्टेट है, जो राज्य सरकार है, वो यहाँ पर एग्रीकल्चर लैंड जो है वो अलाउ करे टीनेंसी के बेसिस पर, यहाँ पर कोई कास्ट क्लास को लेकर कोई भेदभाव ना हो, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे आ, ये मेंशन करते थे कि देखो देश की आज़ादी के बाद यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, भारत के अंदर बहुत सारे जो पब्लिक सेक्टर्स हैं उनको बेच दिया गया, ठीक है। इंडियन रेलवेज़, उसके बाद भारत संचार निगम लिमिटेड, इनका प्राइवेटाइजेशन कर दिया गया, प्राइवेट को यहाँ पर दे दिया गया। तो ये भी आप लोग देख पाओगे एक प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। तो बेसिकली सब कुछ उल्टा फुल्टा किया जा रहा है। बाबा साहब के जो भी यहाँ पर आइडियोलॉजी थी उनके अगेंस्ट में यहाँ पर ये सारे काम किए जा रहे हैं, ऐसा यहाँ पर ऑथर मेंशन करते हैं, ठीक है। तो आज के टाइम पर इकोनॉमिक सिस्टम के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स है वो सारी बातें बताई गई हैं। तो यहाँ पर बोला गया कि ऑथर के थ्रू ये पूरा का पूरा आर्टिकल, आई होप आपको एक एक बात बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन आप लोग को मिल चुकी है। यही ऑथर ने यहाँ पर हेडिंग भी दी है। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल में मेंशन किया गया हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह जी। अब राजनाथ सिंह जी ने यहाँ पर एक तरीके से हमारी जो I N S Khanderi submarine है, इस सबमरीन स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है, इसका एक व्यू लिया है, ठीक है। अब इसको डिप्लॉय कर दिया गया है। तो बेसिकली यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो सबमरीन के ऊपर आपको देखने को मिल जाएंगे हमारे डिफेंस मिनिस्टर। तो उन्होंने यहाँ पर इसका एक व्यू लिया है पूरी तरह से, उसी को लेकर यह चर्चा की जा रही है। फिर उसके बाद डिफेंस मिनिस्टर ने बोला कि हमारे पास जो हमारा भारत का खुद का बनाया हुआ पहला एयरक्राफ्ट कैरियर I N S Vikrant आने वाला है जल्दी।
और आईएनएस विक्रांत हमारे पास एयरक्राफ्ट बन जाएगा, ये पूरा तैयार होकर आ जाएगा। और उसके अलावा हमारे पास ऑलरेडी एक आईएनएस विक्रमादित्य है। एयरक्राफ्ट करियर क्या होता है ना कि बहुत बड़े बड़े जहाज़ होते हैं, अपने साइज़ से बहुत ज़्यादा बड़े होते हैं, उनका साइज़ बहुत ज़्यादा हैवी होता है, वो हम लोग एयरक्राफ्ट करियर बोलते हैं। उनके ऊपर आप लोग एयरक्राफ्ट को रखकर कैरी कर सकते हो, ठीक है। तो अभी के टाइम पर हमारे पास ऑलरेडी एक एयरक्राफ्ट कैरियर है जिसका नाम है आईएनएस विक्रमादित्य, जो कि आप लोग पिक्चर में देख पा रहे हो। इसकी लेंथ 284 मीटर्स के आसपास है, इसका वजन 44,570 टन के आसपास है, मैक्सिमम स्पीड 30 नॉट्स के आसपास है। इसकी कैपेसिटी इतनी बड़ी है कि 24 मिग 29 एयरक्राफ्ट को अपने ऊपर रख सकता है, ये 10 हेलीकॉप्टर्स को रख सकता है अपने ऊपर। इतनी बड़ी कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाती है। तो ये यहाँ पर आईएनएस विक्रमादित्य है। ये बेसिकली यहाँ पर आप देख पाओगे आईएनएस विक्रमादित्य के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन हो गई। अब उसके बाद ये ऑलरेडी हमारे पास एयरक्राफ्ट करियर है। उसके बाद हम लोगों ने अभी खुद का दूसरा बना लिया है जिसका नाम है आईएनएस विक्रांत, ठीक है। तो आईएनएस विक्रांत जो कि आप लोग यहाँ पर पिक्चर में देख पा रहे होंगे, हम लोगों ने एक और हैवी सा एयरक्राफ्ट करियर बना लिया है जिसकी हाइट 59 मीटर्स की है। आप लोग देख पाओगे इसके ऊपर भी काफ़ी सारे हम लोग जो विमान है वो रख सकते हैं। टॉप स्पीड इसकी 28 नॉट्स के आसपास देखने को मिल जाएगी। तो अगर हमारे पास दो एयरक्राफ्ट करियर हो जाएंगे तो बेसिकली हम लोगों के पास में पावर्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी, है ना। हम लोग मैरीटाइम सिक्योरिटी के अंदर काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। एक एयरक्राफ्ट करियर को अरेबियन सी पे रखेंगे, एक को यहाँ पर बे ऑफ बंगाल पर रखेंगे, है ना। दोनों जगह पर हमारे पास एयरक्राफ्ट करियर होंगे तो यहाँ पर दोनों जगह पर हमारी जो सिक्योरिटी है वो थोड़ी सी मजबूत हो जाएगी। क्लियर हो गया, ध्यान रखना इसके बारे में, ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। बाकी आईएनएस खंदेरी नाम के जो सबमरीन है इसके बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है, ध्यान रखना इसके बारे में भी, ठीक है। तो अभी यहाँ पर इस सबमरीन का पूरी तरह से व्यू वगैरह लिया गया है, एक मतलब first hand first hand sight वगैरह देखी गई है इस यहाँ पे सबमरीन की। अब जब हम लोग सबमरीन के बारे में चर्चा करें तो आपको पता होगा सबमरीन दो प्रकार की होती हैं, है ना। ध्यान रखना, कुछ इंपॉर्टेंट बातें आप लोगों ने काफ़ी बार पूछा हुआ है कि सर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी सबमरीन क्या होती है। देखो सिंपल शब्दों में बता रहा हूँ, जब हम लोग सबमरीन के बारे में चर्चा करते हैं तो एक होती है कन्वेंशनल सबमरीन और एक होती है nuclear power submarine. Conventional submarine वो सबमरीन होती है जो कि पानी में लंबे समय तक नहीं रह पाती है, इसको पानी से बाहर आना पड़ता है, ठीक है, एक सप्ताह के अंदर ऊपर बाहर आना पड़ेगा। अब बाहर आके अपने आप को एक तरीके से डीजल का इस्तेमाल करके अपनी बैटरी को चार्ज करना होगा, डीजल जला के बैटरी चार्ज होगी। अब न्यूक्लियर पावर सबमरीन के अंदर ये फ़ायदा होता है कि यहाँ पर सबमरीन को लंबे समय तक, महीनों महीनों तक बाहर नहीं आना पड़ता, महीनों महीनों तक ये पानी के अंदर रह सकती है। तो सबमरीन कौन सी बेटर है जो कि पानी के अंदर रह ले, ठीक है, पानी के अंदर लंबे समय तक रह ले, वो सबमरीन हमारे लिए बेटर मानी जाती है, ठीक है। तो ये आईएनएस खंदेरी को लेकर चर्चा की गई है। I hope आप लोगों ने यहाँ पर सबमरीन के दोनों प्रकार के बारे में जान लिया। उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल पर। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल में बात की गई है India को एक semi high speed freight train मिलने वाली है, यानी कि सामान ढोने वाली। तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं एक व्यू दिया गया है वंदे भारत ट्रेन का। ये कैबिन है, बेसिकली है, प्रोडक्शन में चल रहा है, अभी इसके ऊपर प्रोडक्शन वगैरह किया जा रहा है, जैसे यहाँ पर पिक्चर में मेंशन किया गया। यहाँ पे बोला गया कि जो सामान ढोने वाला फ्रेट सेक्टर के अंदर हमारे देश में रेलवे के मामले में एक कंट्री का semi high speed freight train आने वाला है, दिसंबर 2022 तक इसको तैयार कर पाएंगे।
इस ट्रेन की जो स्पीड होगी वो 160 किलोमीटर पर आवर की होगी। बहुत तेज़ी से जो सामान है इधर से उधर पहुंचाया जाएगा। इसकी मैन्युफैक्चरिंग Chennai के अंदर यहाँ पर चल रही है। मेंशन किया जा रहा है कि देखो यहाँ पर अगर ये सामान को पहुँचाने में हम लोग सक्षम रहेंगे, है ना, तेज़ी से यहाँ पे सामान पहुँचाएगा, जल्दी जल्दी डिलीवरी हो पाएगी। तो बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हो इससे काफ़ी फ़ायदा देखने को मिलेगा। India का जो ई कॉमर्स मार्केट है, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स मार्केट, उसकी एक्सपेक्टेशन यह है कि हम लोग 111, 111 बिलियन डॉलर तक पहुँचा दें 2024 तक और 200 बिलियन डॉलर तक 2026 तक। और एक्सपेक्टेशन तो यह है कि 2030 तक हम लोग 350 बिलियन डॉलर तक मार्केट को पहुंचा दें। ठीक है, जो रेलवे है ये काफ़ी अच्छे तरीके से काम करेगा। जो छोटे-छोटे साइज़ के पार्सल हैं उनका शिपमेंट बहुत तेज़ी से हो पाएगा, हाई स्पीड तरीके से यहाँ पर ये शिपमेंट कर पाएंगे। क्लियर हुआ? तो I hope आप लोग यहाँ पे समझ में आ चुका है। एक छोटा सा आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद आते हैं अगले आर्टिकल पर। Then आप लोग यहाँ पे वर्ल्ड सेक्शन पर देख पाओगे, वर्ल्ड ये मंकी वाला आर्टिकल ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। वर्ल्ड सेक्शन पर कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है यार, ठीक है, कुछ भी इंपॉर्टेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा। वही इशू चल रहे हैं, रशिया यूक्रेन चल रहा है। उसके बाद यहाँ पर रशिया ने टारगेट कर दिया यूक्रेन के दोनबास को, और अभी यहाँ पर क्वाड मीटिंग के बारे में जो हुआ है वो उसको लेकर चर्चा की जा रही है। उसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे अभी अमेरिका के अंदर जो गोलियाँ बारियाँ चली हैं, ठीक है, स्कूल के अंदर जो गोलियाँ चला दी गई हैं उसको लेकर चर्चा की जा रही है। तो अगेन यहाँ पर कुछ भी काम का नहीं है, आप लोग स्किप कर सकते हो, है ना। ये आर्टिकल्स रोज़ाना के आने वाले, मतलब रोज़ाना आ रहे हैं, तो यहाँ पर आप लोग आराम से स्किप कर दो, इस पर टाइम वेस्ट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त करेंगे। मैंने आपसे बोला था आज का जो वीडियो है वो थोड़ा सा शॉर्ट रहने वाला है, बाकी सारे आर्टिकल, अच्छा एक आर्टिकल ये रह गया है, सॉरी, ये आर्टिकल में हम लोगों ने मेंशन किया है जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर का स्टेटमेंट है। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर चाहते हैं कि भाई हर एक हाथ में फ़ोन दिखे और यहाँ पर जो फार्म सेक्टर है, जो हमारा फार्मर है, ठीक है, जो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर है, वहाँ पे ड्रोन का हम लोग इस्तेमाल कर सकें। जो ड्रोन टेक्नोलॉजी है वो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ड्रोन को हम लोग हर एक फार्म में देखना चाहते हैं और यहाँ पे बेसिकली टेक्नोलॉजी को प्रमोट करने के ऊपर फोकस किया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हुआ क्या है, अभी दो दिन का फेस्टिवल देखने को मिला ड्रोन्स को लेकर। ड्रोन्स को लेकर एक फेस्टिवल क्रिएट किया गया जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर ने खुद यहाँ पर एक ड्रोन उड़ाया, जैसा कि आप लोग पिक्चर में देख पा रहे हो। फिर मेंशन किया गया आज के टाइम पर टेक्नोलॉजी के ऊपर काफ़ी काम किया जा रहा है, हम लोग चाहेंगे कि फार्मर्स को यहाँ पर हम लोग इस टेक्नोलॉजी को प्रोवाइड करवाएं। देखो एग्रीकल्चर सेक्टर में इस ड्रोन का बहुत अच्छी तरीके से इससे इस्तेमाल किया जा सकता है। इस ड्रोन से यहाँ पर आप कह सकते हो इरिगेशन की जा सकती है। इरिगेशन के अलावा इन्हीं ड्रोन से यहाँ पर आप कह सकते हो कि यहाँ पे बीज बोए जा सकते हैं, बहुत सारे काम किए जा सकते हैं। तो फार्मिंग सेक्टर के अंदर भी ड्रोन्स को लाने के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो इतना यहाँ पर ध्यान रखना, ये एक छोटा सा आर्टिकल था। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी, I hope आप लोगों को यहाँ पर सब कुछ क्लियर हो चुका है। एडिटोरियल दोनों इंपॉर्टेंट थे, दोनों मैंने आपके साथ में डिस्कस कर लिए। फिर उसके बाद में यहाँ पर ये वाला आर्टिकल है सेक्स वर्कर को लेकर, तो ऑलरेडी मैं आपके साथ में डिस्कस कर चुका हूँ, कुछ भी ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो आज का वीडियो थोड़ा सा शॉर्ट ही रहा है क्योंकि कुछ खास यहाँ पे मिला नहीं, तो टाइम वेस्ट करना बेकार था। वीडियो भी काफ़ी लेट हो रहा था, तो मैंने सोचा यार जल्दी से रिकॉर्ड करते हैं, भले ही शॉर्ट वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा, हम लोग यहाँ पर रिकॉर्ड करके इसको पोस्ट कर देंगे।
अब यहाँ पे फटाफट अपने मेंस के क्वेश्चन को देख लेते हैं। यूपीएससी 2016 में क्वेश्चन पूछा गया था, डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर ये अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलता है, आखिरकार क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, एक नॉन गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ये देखने को मिल जाती है, तो ये ध्यान रख सकते हो। ओके, नाउ इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day. और एक बात और है, वीडियो पे अगर आप लोगों ने लाइक का बटन जो है वो नहीं दबाया तो दबा देना, एक सपोर्ट चाहिए होता है, इतना आप लोग कर सकते हो यार। लाइक के बटन को दबाकर आप लोग इस टारगेट को अचीव करवा सकते हो। तो आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।